Hello and welcome to my channel. मेरे चैनल में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। और आज मैं चना दाल की तड़का बना रही हूँ। तो बहुत ही टेस्टी बनती है, सिंपल रेसिपी है। तो बनाना कैसे है तो देख लीजिए। उसके लिए मैंने चना दाल को, ये देखिए, ये दो कटोरी चना दाल है। फैमिली के अकॉर्डिंग ले लीजिएगा, कम ज़्यादा आप कर सकते हैं। तो इसको अच्छी तरह से धो लेना है। धोने के बाद इसको मैंने दो सीटी लगाया है। तो दो सीटी में क्या होता है, इसमें नमक हल्दी डाल दीजिए टेस्ट के अकॉर्डिंग। और दो सीटी में क्या होता है ना कि थोड़ा दानादार रहता है तो बहुत अच्छा लगता है। आप चाहे तो थोड़ा दो से तीन सीटी लगा सकते हैं, गलाना है अगर आपको तो। तो उसके बाद ये देखिए सीटी मैंने लगा लिया है और देखिए कितनी अच्छी दानेदार है, पक भी गया है और दाना दाना देखिए इसका अलग अलग हो गया है। बहुत अच्छा लगता है ऐसे। आप चाहें तो उसको तीन सीटी लगा के थोड़ा गला भी सकते हो। तो मैं एक तरफ छोंका लगाने के लिए कढ़ाई में दो चम्मच तेल डाली हूँ और ये जीरा है और अजवाइन है और काला जीरा जिसको मंगरेल बोलते हैं वो भी मैंने डाला है। तो इसको अच्छी तरह से क्रकल करके प्याज डाला है, शिमला मिर्च डाला है। तो इसको अच्छी तरह से भूनना है और ये सब डालने से बहुत अच्छा टेस्ट आता है, इसलिए छोंक में ये ज़रूर डालिएगा। और टमाटर है तो टमाटर मैंने काट के डाला है, आप चाहे तो पीस के भी डाल सकते हैं। तो इसको अच्छी तरह से भूनना है। उसके बाद टमाटर डालने के बाद नमक डाल दीजिए। नमक याद रखिएगा, चना दाल में भी आपने नमक डाला है। और ये मिर्च का, अदरक लहसुन मिर्च का पेस्ट है, आप चाहें तो सिर्फ मिर्च का पेस्ट डाल सकते हैं, अदरक को स्किप भी कर सकते हैं। तो ये देखिए अच्छी तरह से ये गल चुका है टमाटर। तो मैंने मसाला डाला है। तो ये मसाला नॉर्मल जीरा धनिया का पाउडर है, ज़्यादा मसाला इसमें लगता नहीं है, इसलिए थोड़ा नॉर्मल ही है। आप चाहें तो मसाला का भी आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो ये जो तड़का जो मैंने लगा लिया है चना दाल का, इसको इसमें डाल देना है और बस इस तरह से अच्छी तरह से इसको थोड़ा सा एक उबाल लगाना है, क्योंकि ऑलरेडी सीटी लग चुका है। तो ये छोंक में डाल के एक बार उबाल लगा के धनिया से गार्निश करना है। तो ये बहुत टेस्टी लगता है। आप तड़का से आप तंदूरी रोटी बना के खा सकते हैं या फिर नॉर्मल चा, चावल के साथ भी अच्छा लगता है, जीरा फ्राई के साथ। तो आप किसी भी चीज़ के साथ खाइए और मेरे चैनल को Subscribe Share करे बिना मत जाइएगा। बेल बटन को भी क्लिक करिएगा ताकि आने वाले नोटिफिकेशन आपको पहले ही मिल सके। बेल बटन को क्लिक करना भूलिएगा नहीं। Thanks for watching my video. इसी तरह से मुझे प्यार देते रहिएगा। बाय।